हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं कक्षा 10 का प्रश्नावली 8.4 का प्रश्न संख्या दो। प्रश्न है, कोण ए के अन्य सभी त्रिकोणमितीय अनुपातों को सेक थीटा के पदों में व्यक्त कीजिए। तो त्रिकोणमितीय अनुपात छः होते हैं, आइए रफ में समझ लेते हैं। त्रिकोणमितीय अनुपात छः होते हैं, sine theta, cos theta, cosec theta, sec theta, tan theta और कोट थीटा। तो हमें यहाँ पे सेक थीटा दिया हुआ है, यानी सेक थीटा को छोड़ के अन्य पांच बचे। तो हमें अन्य सेक थीटा को अन्य सभी पांच पदों में व्यक्त करना है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पे सिंपली सेक थीटा दिया हुआ है हमें, तो हम यहाँ पे सेक थीटा लिख लेते हैं। सेक थीटा बराबर, यहाँ पे सेक थीटा का फॉर्मूला होता है एच बटे बी। तो यहाँ पे सेक थीटा बटे अगर वन लिखे हम तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि नीचे यदि वन रहे तो वन का कोई वैल्यू नहीं होता है। तो सेक थीटा का फॉर्मूला होता है एच बटे बी। यहाँ पे हमें एच का मान सेक थीटा और बी का मान वन पता चल रहा है, लेकिन पी का मान नहीं पता है। तो एच बराबर सेक थीटा, बी बराबर वन, अब पी बराबर पता करना है। तो पी का सूत्र होता है H square minus minus B square पर ओवर रूट। तो यहाँ पे P बराबर h का मान है सेक थीटा, यहाँ पे सेक स्क्वायर है तो square theta minus minus B का मान है वन, तो यहाँ पे वन, वन का स्क्वायर वन ही होता है, तो हमें वन ही रहने देना है, इसीलिए P का मान पता चल गया। अब हमें अन्य त्रिकोणमितीय अनुपात सेक थीटा को छोड़ के यहाँ पे बचा sine theta, cos theta, cosec theta, tan theta और कोट थीटा। तो हम चलिए शुरू करते हैं पहले उनके पदों में व्यक्त करना। तो पहले लिख लेना है प्रश्न से, पहला है साइन थीटा, तो यहाँ पे हम सिंपली साइन थीटा बराबर पी बटे एच, इसका फॉर्मूला होता है, तो पी बटे एच लिख देना है बराबर पी का मान निकला यहाँ पे sec square theta minus one, तो यहाँ पे sec square theta minus one पर ओवर रूट बटे एच का मान है सेक थीटा, सेक थीटा। अब कोस थीटा, कोस थीटा बराबर बी बटे एच, तो यहाँ पे बी का मान है वन, तो वन लिख लेना है, बटे एच का मान है सेक थीटा, यहाँ पे सेक थीटा लिख लेना है। उसके बाद आता है कोसेक थीटा। कोसेक थीटा बराबर होता है एच बटे पी, तो देख सकते हैं यहाँ पे एच नीचे है, पी ऊपर है, तो हमें सिंपली पलट देना है। तो यहाँ पे सेक स्क्वायर थीटा ना सेक थीटा बटे sec square theta minus one, sec square theta minus one पर ओवर रूट। उसके बाद आता है टेन थीटा। टेन थीटा बराबर होता है पी बटे बी, यहाँ पे पी का मान है, पी का मान है sec square theta minus one, sec square theta minus one, B का मान है, देख सकते हैं बी का मान है वन। उसके बाद आता है कोट थीटा। कोट थीटा का फॉर्मूला आता है टेन थीटा का ऑपोजिट, यानी बी ऊपर पी नीचे, बी बटे पी बराबर, तो यहाँ पे वन को ऊपर लिख देना है और sec square theta minus one को नीचे। तो चलिए लिख लेते हैं वन बटे पी का मान है sec square theta minus one पर ओवर रूट। ये हो गया अन्य त्रिकोणमितीय अनुपातों को सेक थीटा के व्यक्त करना। दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा, और यदि आप हमारे चैनल में नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल बटन ज़रूर दबाइएगा। Thank you.